हेलो साथियों नमस्कार, मैं चैतन्य कुमार और JHARKHAND IQ में फिर से स्वागत करता हूं। आज हम लोग देखेंगे जो JSSC का एग्ज़ाम से संबंधित, जो Online exam से संबंधित एक नई कदम उठाई है, तो हम लोग जानेंगे कि कौन-कौन से जो परीक्षा हैं वो Online लेने की JSSC के द्वारा ये याचना की गई है या फिर एक अच्छे कदम उठाई गई है। तो हम लोग इस वीडियो में जानेंगे पूरे प्रूफ के साथ और देखेंगे कि टीसीएस का जो हर डिस्ट्रिक्ट में तो इसका अवेलेबल नहीं है टीसीएस जोन, तो कहाँ-कहाँ पे इसका परीक्षा सेंटर बनाए जाएंगे और कौन-कौन से एग्ज़ाम के लिए ये लागू किया जाएगा। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि CGL, excise, PGT और इंटरमीडिएट टाइपिंग पोस्ट से संबंधित और जेई जूनियर इंजीनियर से संबंधित फॉर्म फिल कर लिए गए थे। अब इसका एग्ज़ाम क्राइटेरिया शुरू कर दिया गया है, जो अब कुछ दिन पहले ही जेई का एग्ज़ाम लिया गया था और जेई एग्ज़ाम ऑफलाइन लिया गया था। जेई Online ऑफलाइन लिया गया था, जिसमें कुछ धांधली होने की प्रूफ मिले थे, जो आयोग ने ही इसे रद्द कर दिया, वो एग्ज़ाम को रद्द किया गया। पुनः आयोग द्वारा एक ऐसा नोटिस निकाला गया जो ग्रेजुएट लेवल कहा जाए तो जो डिप्लोमा का एग्ज़ाम है वो एग्ज़ाम लेना शुरू कर दिया है। इसके साथ ही और कौन-कौन से एग्ज़ाम लेने को सरकार द्वारा अग्रसर है या आयोग द्वारा अग्रसर है, इसके बारे में भी हम लोग जानकारी प्राप्त करेंगे। और JSSC की जो अपकमिंग वैकेंसी है इसके बारे में भी हम लोग चर्चा कर पाएंगे। तो फिलहाल अभी जो एग्ज़ाम स्टार्ट प्रक्रिया किया गया है वो जेई का जेई का स्टार्ट कर दिया गया, क्योंकि इसका एग्ज़ाम पहले कुछ दिन पहले ही स्टार्ट हुआ था और उसमें धांधली हुए थे। साथ ही इसमें ये एग्ज़ाम पहले इसलिए लिया गया क्योंकि इसमें उम्मीदवार की संख्या कम थी, तो आयोग ने ऐसा सोचा कि इसे क्लियर कर लेने के बाद दूसरे एग्ज़ाम की प्रक्रिया को शुरू की जाएगी। साथ ही बहुत जल्द ही आपको जैसे CGL का भी स्क्रूटनी, जो कैंडिडेट की सदस्यता किसकी मानी गई है और किसकी नहीं, वो रद्द का जो रिजेक्शन लिस्ट है वो बहुत जल्द ही आप लोग को देखने को मिलेगा। साथ ही excise का जो रनिंग प्रोसीजर है इसका भी आप लोग को बहुत जल्द देखने को मिलेगा। जैसा कि PGT अभी फॉर्म फिल ही हो रहा है और ये सारे प्रक्रिया पूर्ण होने के बाद आपकी PGT की प्रक्रिया शुरू कर दी कर दी जाएगी। अब हम लोग जानेंगे कि ये एग्ज़ाम जो Online exam प्रक्रिया शुरू किया गया है वो किस उद्देश्य से है और क्या-क्या इस पर कौन-कौन से जोन के लिए या कौन-कौन से एग्ज़ाम के लिए लागू किए जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे एक जमशेदपुर के जो जिला दंडाधिकारी हैं, उपायुक्त महोदय हैं, उनके द्वारा एक नोटिफिकेशन वहाँ पे जमशेदपुर में जारी किया गया है।
जो उसमें कहा गया कि जो jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा jssc द्वारा जो पत्रक संख्या इतना इतना लेने की जो डिप्लोमा एग्ज़ाम से संबंधित Online exam लेने की सम जो याचना दी गई है, jssc द्वारा जो सेंटर बनाए गए हैं जिसमें से एक जमशेदपुर है, और जमशेदपुर द्वारा ये निकल के आई है कि अब जो ग्रेजुएट लेवल जो डिप्लोमा लेवल की परीक्षाएँ हैं वो आई ओन डिजिटल जोन द्वारा लिया जाएगा। ये स्पेशल जमशेदपुर जिनका एग्ज़ाम सेंटर दिया गया है उसके लिए है। जो एग्ज़ाम की तारीख यहाँ पे चार तारीख पे लिए जाएंगे, तेईस दस दो हज़ार बाईस को, पच्चीस दस दो हज़ार बाईस को और इकतीस दस दो हज़ार बाईस को, और अंतिम जो चौथी परीक्षा है वो एक ग्यारह दो हज़ार बाईस को। यहाँ पे आपका एडमिट कार्ड में भी ये सारे समय परीक्षा की सीमाएं जो है वो सारे शो किए जाएंगे। लेकिन आप यहाँ पे देखें कि एग्ज़ाम की जो समय सीमा होगी वो नौ बजे से ग्यारह बजे तक और दो बजे से इवनिंग चार बजे तक ये समय सीमा निर्धारित की गई है। तो हम लोग बात करते हैं फिर कि क्या यदि ग्रेजुएट लेवल जो डिप्लोमा थी उसमें Online exam लिया गया तो क्या और सारे जो ग्रेजुएट लेवल हैं उसमें Online लेने की संभावना है या नहीं? तो जवाब होगा कि जितने भी ग्रेजुएट लेवल हैं जैसे CGL, PGT, ठीक है, ये सारे एग्ज़ाम 95% संभावना है कि Online exam ली जानी है, ठीक है। और जैसे excise या इंटरमीडिएट का जो टाइपिंग पोस्ट है वो सारे एग्ज़ाम आपका ऑफलाइन मतलब जो ओ एम आर बेस्ड होते हैं उस पर आधारित लिए जाएंगे। और जो Online exam लिया जाएगा स्पेशल उसके लिए जो परीक्षा केंद्र बनाया गया है वो रांची है, धनबाद है, जमशेदपुर है और hazaribag सेंटर भी बनाए जाएंगे। तो जो आई ओन डिजिटल जोन द्वारा जेई का एग्ज़ाम कंडक्ट करनी है वो hazaribag सेंटर में भी इसका एग्ज़ाम सेंटर दिया गया है। तो उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा कि Online exam ग्रेजुएट लेवल तक के जो भी वैकेंसी है उसमें 95% संभावना है। अब उसमें सदस्यता देखी जाएगी कि क्या कितनी सदस्यता है, तो उस सदस्यता के आधार पे Online exam के प्रोसीजर को देखा मान्यता दिया जाएगा। और jssc मतलब जो आयोग है उसके द्वारा ये अच्छी कदम उठाई गई है। Online exam में धांधली होने की कम संभावनाएं होती है और उसे भी एक पारदर्शिता के साथ एग्ज़ाम लेने में अच्छी लग पाती है, ठीक है। तो इस वीडियो के साथ हम लोग एक बात और कहना चाहेंगे कि कल से हमारे यहाँ ये इसी चैनल से आपको jssc जो खोरठा से संबंधित है, jssc खोरठा जो CGL के लिए है, ठीक है, उन लोगों के लिए क्लास जो है स्टार्ट कर दिया जाएगा। जो ऑब्जेक्टिव टाइप भी क्वेश्चंस और टॉपिक वाइज टॉपिक जो है पार्ट बाय पार्ट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा इस चैनल पे। तो जो लोग नए होंगे इस चैनल पे प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेंगे और लोगों के साथ भी शेयर करेंगे ताकि और लोग भी इस पे जुड़ पाएँ। धन्यवाद।